वेलकम टो मोग अन्परमानुव और तोड़े इन आवर फिजिक सेशन वी आर डिलिंग विद आवर निव टोपिक तैस रिलेशन बिट्वेइन गुरूप विलोस्टी और फेज विलोस्टी के बीच के जो रिलेशन है उसको डिराइव करने से पहले हम लेट करेंगे कि जो भ हमने पिछली अपने वीडियो में पढ़ा था वेव विलोस्टी क्या है गुरूप विलोस्टी क्या है तो आप उसको एक बार देख सकते हैं वीडियो को इस वीडियो को कंटिनू करने से पहले आपके जो कॉंसेप्ट हम जादा केलियर होंगे तो वीजी यहां पर पार्ट विलोस्टी है जो कि उस वेव की है जो उस पैकेट के अंदर है वेव पैकेट के अंदर है तो वीपी यहां पर हो जाएगा न्यू लैम्डा न्यू यहां पर फ्रिक्वेंसी है उस वेव की और लैम्डा यहां पर वेवलेंथ होगी उस वेव की तो लैम्डा इसकल टू हमने particle velocity क्योंकि वो जो wavelength है उस particles के साथ associated है इसलिए यहाँ पर जो wavelength है उसके अंदर जो momentum होगा वो packet का momentum होगा और इसलिए जो velocity होगी वो भी उस packet के velocity होगी तो अब यहाँ पर total energy हम लिखते हैं e is equal to half m vg square e is equal to h new यहाँ से हम equate करके निकालते हैं new new होगा e by h और e के जगे value रखते हैं तो 1 by 2m vg square over h हमारे सबसे पहले relation vp is equal to new lambda से हम new की value निकालते हैं वो होगी vp by lambda और यहाँ पर lambda की value रखते हैं h over mvg तो अगर हम यहाँ पर h over mg यानि की new की जो value है उसको equate कराते हैं mv square by h से है तो h से h cross गायब vp बचेगा mvg कट जाएगा तो vp की value जो बचेगी वो बचेगी 1 by 2 vg तो for a non-relativistic particle जो phase velocity है वो हमेशा half होगी group velocity के तो हमने अपनी पिछली वीडियो में देखा था कि जो vp है उसकी जो velocity उसकी जो value है वो c से जादा नहीं होने चाहिए और c से अगर जादा होगी या फिर vg से भी जादा होगी तो जो wave अंदर वाले wave है वो उस particle को छोड़ के बाहर निकल जाएगी particle पीछे रह जाएगा जो की possible नहीं है तो इसलिए जो vp है वो हमेशा कुछ ना कुछ कम value रखेगी vg से यानि की particle velocity से अब यही relation हम find out करेंगे wave number के respect में तो हम derivation की शुरुआत करते है अपने relation से vp is equal to new lambda अब 2 pi उपर निचे multiply करेंगे 2 pi से अब 2 pi new होगा omega और 2 pi by lambda होगा k तो यह relation होगा k by omega by k तो यहाँ पर omega is equal to होगा vp k अब vg के जो value है group velocity के value है वो d omega by dk होती है हमने पिछली equation या पिछली हमने वीडियो में देख लिया था तो यहाँ पर d by dk अगर हम अलग निकालते हैं और omega के value लगते है vp k अब इसके derivative के बाद हमें मिलता है vg is equal to vp यानिके derivative of k यानिके dk by dk तो वो कटका है one plus k derivative of vp यानिके dvp by dk अब next line में हम लिखेंगे vg is equal to vp plus k dvp by dk अब हमें एक बात पता है कि k is equal to होता है 2 pi by lambda अब हम इस k का अगर derivative निकाले तो वो होगा dk 2 pi common है 2 pi हमारे पास constant है तो अलग निकाल लेंगे 1 by lambda 1 by lambda का जो derivative होता है वो होगा 1 by minus 1 by lambda square d lambda तो अगर हम k और dk को divide करें तो हमें मिलेगा k by dk minus lambda over d lambda और इसी को हम वहाँ substitute कर देंगे हमारी उपर वाली equation में k dk की जगेंगे तो तो vg minus vp minus lambda dvpy d lambda तो यह equation in the form of lambda आगी है और यही relation है vp और vg यानिकी group velocity and phase velocity के बीच में है दो प्वापी bisa परिधा रिचल एवाली तो में तो आगारी तो रिमी ऊदिते है यहांस्ट आगी है ।ो